नमस्कार मित्रों, हमारे चैनल A Civilpoint में आपका स्वागत है। आज हम लोग एक महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करेंगे जो है भूकंप तथा भूकंप रोधी भवन। तो भूकंप क्यों आता है? तो पृथ्वी के डिस्टर्ब होने से vibration यानी कि कंपन उत्पन्न होता है। तो पृथ्वी को डिस्टर्ब करने वाले स्रोत या कारण मुख्यतः पांच हैं। पहला टेक्टोनिक एक्टिविटी, दूसरा वोल्केनिक एक्टिविटी, तीसरा landslide and rock fall activity, चौथा रॉक ब्रस्टिंग इन माइन और पांचवा न्यूक्लियर एक्सप्लोजन। यही मुख्य पांच कारक हैं जो कि भूकंप पैदा करते हैं। अब सबसे पहले हम लोग टेक्टोनिक एक्टिविटी पर चर्चा करते हैं। टेक्टोनिक एक्टिविटी tectonic plate के आपस में टकराने की वजह से होता है। वैसे तो tectonic plate कई हैं, लेकिन मुख्यतः सात हैं। पहला है यूरेशियन प्लेट, दूसरा इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट, तीसरा पैसिफिक प्लेट, चौथा नॉर्थ अमेरिकन प्लेट, पांचवा साउथ अमेरिकन प्लेट, छठा अफ्रीकन प्लेट और सातवां एंटार्क्टिक प्लेट। tectonic plate के टकराने का प्रभाव क्या पड़ता है? उसका सबसे पहला जो प्रभाव पड़ता है, ग्राउंड का shaking होता है, यानी हिलने का शुरू हो जाता है ग्राउंड। दूसरा स्ट्रक्चरल हैजार्ड्स होता है, यानी कि संरचनाएं खतरे में पड़ जाती है। लिक्विफिकेशन होता है, इसका मतलब मिट्टी या धरती का जो कंप्रेसिव स्ट्रेंथ है इतना कम हो जाता है कि उसका बहाव पानी की तरह होने लगता है। चौथा ग्राउंड फेलियर हो जाता है, यानी कि ज़मीन फटने लगती है और लैंडस्लाइड होने लगता है, खिसकने लगता है। पांचवा सुनामी आ जाता है, समुद्र में बड़ी बड़ी लहरें उठती है और आप आसपास के किनारे के मकानों पर उसका काफ़ी दुष्प्रभाव पड़ता है। और पांचवा वोल्केनिक एक्शन की वजह से आग भी उत्पन्न होता है। अब चर्चा करेंगे प्रभावित क्षेत्र का। तो पृथ्वी के ऊपर से भूकंप के केंद्र की गहराई और प्रभावित स्थल से उसकी दूरी के आधार पर भूकंप का प्रभाव पड़ता है। देखिए आपको फिगर में पता चल रहा है, सबसे नीचे फोकस नजर आ रहा है जहां भूकंप केंद्रित है। और फोकल लेंथ क्या है? पृथ्वी की सतह से भूकंप के केंद्र की गहराई, उसी को फोकल लेंथ कहते हैं। और देखिए तीसरा चीज आपको नजर आ रहा है epicenter, यानी कि भूकंप केंद्र से पृथ्वी के ऊपरी सतह का स्थान। और पांचवा है फॉल्ट रप्चर, यानी कि प्रभावित क्षेत्र। और उसके बाद देखिए ईपी सेंट्रल डिस्टेंस, ये क्या है? epicenter तो पृथ्वी के ऊपर वाला वो भाग हो गया जो केंद्र से सीधे ऊपर है, यानी कि पूरी गहराई के बाद ऊपर का भाग, और भूकंप मापन केंद्र से epicenter की जो दूरी है उसी को epicenter डिस्टेंस कहते हैं। भूकंप के दृष्टिकोण से पृथ्वी का लेयर चार है। फिगर देखिए, उसमें आपको नजर आ रहा है। सबसे नीचे का भाग जो है उसको इनर कोर कहते हैं, जो सॉलिड है और इसका रेडियस 1290 किलोमीटर है। उसके ऊपर का भाग जो है उसको आउटर कोर बोलते हैं, उसका थिकनेस 2200 किलोमीटर है। और उसके ऊपर का भाग जो है उसको मेंटल बोलते हैं, उसका थिकनेस 2900 किलोमीटर है। और सबसे ऊपर का जो भाग है यानी कि पृथ्वी का जो सतह है ऊपरी, उसका थिकनेस 5 से लेकर 40 किलोमीटर तक रहता है। अब इंडिया के बारे में जानना चाहिए हम लोगों को। ये देखिए, ये इंडिया का मैप है, स्टेट वाइज आधार पर, स्टेट के आधार पर है। और ये देखिए दूसरा मैप है इंडिया का जो सिस्मिक जोन के आधार पर है। देखिए इसमें जो ब्लू कलर है वो जोन टू को इंडिकेट करता है और इसका जोन फैक्टर 0.10 है। येलो कलर जो है जोन थ्री को इंडिकेट करता है और इसका जोन फैक्टर 0.16 है। ग्रीन कलर जो है जोन फोर को इंडिकेट करता है और इसका जोन फैक्टर 0.24 है। और रेड कलर जोन फाइव को इंडिकेट करता है जिसका जोन फैक्टर 0.36 है। जोन वन और टू भूकंप से कम प्रभावित होता है तो उसकी चर्चा हम यहाँ नहीं करेंगे। जोन फोर और फाइव की चर्चा करेंगे जो कि काफ़ी प्रभावकारी होता है। तो जोन फोर और जोन फाइव में कौन-कौन से डिस्ट्रिक्ट आते हैं इंडिया के, इसको देख लीजिए। तो जोन फोर में जो डिस्ट्रिक्ट आता है वो है अल्मोड़ा, अंबाला, अमृतसर, भरूच, बरौनी, बुलंदशहर, चंडीगढ़, दार्जिलिंग, देहरादून, दिल्ली, गंगटोक, गोरखपुर, लुधियाना, मुंगेर, मुरादाबाद, नैनीताल, पटना, पीलीभीत, रुड़की और शिमला। अब आइए हम लोग जोन फाइव के बारे में चर्चा करते हैं जो कि सबसे डेंजरस जोन है। उस जोन में आता है भुज, गुजरात का भुज में जो आया था भूकंप आप जानते होंगे। दरभंगा 1934 में भूकंप आया था आप जानते होंगे। गुवाहाटी, इम्फाल, सादिया, शिलोंग, श्रीनगर और तेजपुर। अब भूकंप के वेव के बारे में हम लोग चर्चा करते हैं। वेव ऑफ earthquake जो हॉरिजॉन्टल भी होता है और वर्टिकल भी होता है, लेकिन इसको दो तरह से डिफाइन किया जाता है, एक बॉडी वेव के रूप में और दूसरा सरफेस वेव के रूप में। देखिए फिगर में आ रहा है बॉडी वेव, जो प्राइमरी वेव है और सेकेंडरी वेव है, दो तरह का वेव है। और देखिए दूसरा फिगर आ रहा है सरफेस वेव, जिसको पहले वेव को लव वेव कहते हैं और दूसरे को रे ले वेव कहते हैं। भूकंप का परिमाण और तीव्रता, ये दोनों थोड़ा अलग अलग चीज़ है। इसको समझने के लिए देखिए ये फिगर आ रहा है, 100 वोल्ट और 200 वोल्ट का बल्ब है और उसकी दूरी 1 से 10 मीटर अगर रखें किसी वस्तु को देखने का तो रोशनी की तीव्रता घटते क्रम में होगा। उसी प्रकार भूकंप का भी प्रभाव होता है। और भूकंप मापन उपकरण, मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट ऑफ earthquake, इसको Seismograph बोलते हैं इस उपकरण को, जिससे भूकंप को मापा जाता है। Seismograph का फिगर देखिए आ रहा है। और मापने का स्केल ये चार तरह का होता है। पहला है richter scale, ये 1 से 10 डिवीजन में होता है, यानी कि richter scale पर भूकंप 1 से 10 तक होता है। उसके बाद है MMI, moderate moment intensity scale, इसका भी डिवीजन 1 से 12 तक होता है। उसके बाद msk, macro seismic intensity scale, इसका भी 1 से 12 तक डिवीजन होता है। jma, Japan meteorological agency seismic intensity scale, ये फिगर में आप देख रहे हैं, इसका भी स्केल देख लीजिए। ज़्यादातर richter scale की बात होती है। अभी जो तुर्की में भूकंप आया वह richter scale पर 7.8 था। अब richter scale पर विभिन्न मान का मतलब समझते हैं कि उसका मतलब क्या होता है और उसका इफेक्ट क्या होता है। 1 टू 4.9 अगर है richter scale पर उसका मान, तो क्या उसमें इफेक्ट होता है? ऑब्जेक्ट्स जो है गिरने लगता है या हिलने लगता है ज़्यादा, जैसे दराज से कोई सामान का गिर जाना। और यह पूरे विश्व में दस हज़ार से लेकर लाखों बार आता है एक वर्ष में। दूसरा 5 टू 5.9, ये पुअरली कंस्ट्रक्टेड बिल्डिंग को, यानी कि जो मकान पूरा गुण के आधार पर नहीं बनाया गया है, उसका क्वालिटी सही नहीं है, तो वो डैमेज हो जाएगा। और ये भी वर्ष में 1000 से 1500 बार प्रति वर्ष आता है पूरे विश्व में। उसके बाद 6 टू 6.9 ये स्ट्रॉन्ग डैमेज करता है। ये एक वर्ष में कम से कम 100 से 150 बार आ जाता है पूरे विश्व में कहीं ना कहीं। दूसरा है 7 टू 7.9, ये मेजर डैमेज करता है। ये 10 से 20 बार पूरे वर्ष में पूरे विश्व में कहीं ना कहीं आता है। अभी जो तुर्की में भूकंप आया था richter scale पर उसका मान 7.8 था। और 8 टू 9 की तो बात ही मत कीजिए, ये ग्रेट मेजर डैमेज करता है। और एक कम से कम पूरे विश्व में कहीं ना कहीं आने की इसकी संभावना होती है। और 9 एंड ग्रेटर की तो बात नहीं करें, ये 10 से 50 साल में एक बार आता है और काफ़ी डैमेज करता है। Video थोड़ा लंबा हो गया। पार्ट 2 में हम लोग भूकंप रोधी भवन के बारे में चर्चा करेंगे कि कैसे हम लोग भवन बनाएं जो कि भूकंप से प्रभावित नहीं हो सके। तो यही था ये Video. ये Video अगर आपको पसंद आता है तो Video को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि नेक्स्ट Video का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट Video में। Thank you.